Hi friend, welcome to my channel SK Sonu Tech World. कैसे हैं फ्रेंड, उम्मीद है काफ़ी अच्छे होंगे। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि जेपी यूनिवर्सिटी छपरा का सेशन हमेशा पीछे ही चलता है। यहाँ पर आप सभी को बता दूं कि अभी हाल ही में जेपी यूनिवर्सिटी के द्वारा बताया गया है कि स्नातक के तीन सेशन का एग्जाम एक ही साथ हो सकता है, जिसमें स्नातक फर्स्ट सेमेस्टर तेईस सत्ताईस, उसके बाद स्नातक पार्ट टू सेशन इक्कीस चौबीस, उसके बाद स्नातक पार्ट थ्री सेशन बीस तेईस। इन तीनों का एग्जाम एक ही साथ हो सकता है, जैसा कि जेपी यूनिवर्सिटी ने बताया है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर कुछ मामलों को लेकर के है। क्या मामला है, चलिए हम आपको एक एक करके पहले बताते हैं। मामला यह है कि मान लीजिए कि स्नातक प्रथम सेमेस्टर सेशन तेईस सत्ताईस का एग्जाम होगा, तो इसका अभी रजिस्ट्रेशन कार्ड ही जारी नहीं हुआ है। आखिर रजिस्ट्रेशन कार्ड मिलेगा तो कब तक मिलेगा? जेपी यूनिवर्सिटी का कहना है कि रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है, छात्रों को केवल वितरित करना है। कहने से काम नहीं होता है, करने से काम होता है। आखिर कब तक मिलेगा, तो ये सवाल रहा। तो यहाँ पर इसका भी एग्जाम का मामला लटक सकता है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं स्नातक पार्ट टू की सेशन इक्कीस चौबीस की। तो इसका एग्जाम हो सकता है क्योंकि इसका हर चीज़ क्लियर है, छात्र छात्राओं को मार्कशीट भी मिल चुका है स्नातक पार्ट वन का। लेकिन यहाँ पर स्नातक पार्ट थर्ड सेशन बीस तेईस की बात करें तो इसका रिजल्ट तो जारी हुआ था, लेकिन मार्कशीट नहीं मिला था। आप सभी को मालूम होगा कि जेपी यूनिवर्सिटी में इतना रिजल्ट गड़बड़ होता है, इतना रिजल्ट गड़बड़ होता है कि ये बताना पॉसिबल नहीं होता है। तो यहाँ पर मान लीजिए कि मार्कशीट जब जारी होगा, अगर किसी छात्र छात्राओं का रिजल्ट गड़बड़ हो जाता है स्नातक पार्ट टू में, आप सभी सामान्य भाषा में समझिए कि मान लीजिए जो छात्र पार्ट टू में फेल कर जाता है या प्रमोटेड कर जाता है, वह छात्र क्या करता है, अपने पिछले साल के साथ, अपने पिछले सेशन के साथ एग्जाम देता है। तो यहाँ पर बताया गया है कि तीन सेशन का एग्जाम एक ही साथ होगा। अभी पार्ट टू का मार्कशीट जारी हुआ नहीं। अगर मान लीजिए कि मार्कशीट में किसी छात्र का कोई गड़बड़ी हो जाए तो आखिर वह पार्ट टू के साथ कैसे एग्जाम देगा इक्कीस चौबीस के साथ, क्योंकि सभी एग्जाम तो एक ही साथ होगा।
तो पहले यहाँ पर यूनिवर्सिटी को एक काम करना चाहिए, पहले मार्कशीट जारी कर देना चाहिए। जो भी छात्र को कुछ प्रॉब्लम हो उसका पहले सॉल्यूशन करके उसके बाद स्नातक पार्ट टू के साथ उनका एग्जाम होगा तो बेहतर रहेगा, नहीं तो यहाँ पर 20-23 छात्र छात्राओं के साथ नाइंसाफ़ी हो सकती है। मैं यहाँ पर बताया था आपको, जेपी यूनिवर्सिटी ही बताया था कि आपका जो एग्ज़ाम है जून महीने में होगा। यहाँ पर बताया गया था कि सारण और महाराजगंज में इलेक्शन को लेकर के, गोपालगंज में तथा सीवान में इलेक्शन को लेकर के छात्र छात्राएं को परेशानी हो सकती है, इसलिए इलेक्शन बाद शेड्यूल जारी किया जाएगा। तो यहाँ पर देखना होगा कि कैसे शेड्यूल जारी किया जाता है। यहाँ पर कुछ छात्र छात्राओं के comment है, comment ऐसा है कि दिमाग घूर जाएगा। चलिए comment को भी हम लोग देख लेते हैं। इनका comment है, पहले 20-23 सेकेंड ईयर का रिजल्ट ठीक करें। इनका बात कहना सही है, जब रिजल्ट अगर ठीक हो जाएगा उसके बाद ही आगे बढ़ा जाएगा तो सही रहेगा, नहीं तो आगे चल करके और परेशानी हो सकती है छात्र छात्राओं को। उसके बाद यहाँ पर अगला comment है मनीष सहनी का। इनका comment है कि अभी भी भरोसा नहीं है कि जो एग्ज़ाम है वह जून में हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। जेपी यूनिवर्सिटी ने बताया था कि फर्स्ट वीक में एग्ज़ाम हो सकता है, लेकिन उम्मीद नहीं है कि फर्स्ट वीक में एग्ज़ाम होगा। हो सकता है कि 15 जून के बाद ही कोई डेट निकल करके सामने आए। उसके बाद एक सबसे बड़ा comment है खुशबू राजपूत का। इनका comment है कि लगता है कि एग्ज़ाम होगा क्योंकि माँ का क्रिया खाया है प्रोफेसर। देखिए, माँ के क्रिया खाने से एग्ज़ाम आपका नहीं होगा और प्रोफेसर के कहने से आपका एग्ज़ाम नहीं होगा। जब तक जेपी यूनिवर्सिटी के वीसी कुछ नहीं करेंगे, क्योंकि वीसी के कहने से ही आपका एग्ज़ाम होगा, किसी प्रोफेसर के माँ के क्रिया खा जाने से आपका एग्ज़ाम नहीं होगा। तो इन बातों को आप सभी समझ सकते हैं। फ्रेंड, सवाल है कि आखिर अब क्या किया जाए। तो फ्रेंड, आप सभी को मालूम है कि जेपी यूनिवर्सिटी ने कहा है कि चुनाव बाद आप लोगों का जो एग्ज़ाम है उसकी शेड्यूल जारी की जाएगी। आप सभी धैर्य बना करके रखें, आप सभी अपने तैयारी में लगे रहें, ये नहीं कि तैयारी छोड़ दें। तैयारी छोड़ देंगे तो आपको परेशानी हो सकती है। जैसा कि आपने देखा होगा कि अभी पीजी का एग्ज़ाम चल रहा था, उसमें लगातार हर दिन छात्र छात्राओं को एक्सपेल्ड किया जा रहा था चोरी करने के आरोप में। तो आप लोग अगर पढ़े रहेंगे तो चोरी करने की आप लोगों को नौबत नहीं आएगी। मुझे उम्मीद है कि आप सभी इन बातों को अच्छे तरीके से समझ चुके होंगे। चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।